अध्ययन का हमारा यह आखिरी और पंद्रहवां सप्ताह है। इस सप्ताह हम पहले अध्याय में मैनेजर पांडे की इतिहास दृष्टि पर विचार करेंगे और दूसरे अध्याय में सुमन राजे की इतिहास दृष्टि पर विचार करेंगे। मैनेजर पांडे ने साहित्य और इतिहास दृष्टि पुस्तक में साहित्य के प्रसंग में इतिहास दृष्टि के निर्माण और विकास से जुड़े सवालों पर विचार किया है। हम यह देखेंगे कि उनकी पुस्तक में किस प्रकार इतिहास दर्शन के सैद्धांतिक सवालों पर भी विचार है और साथ ही साथ किस दृष्टि से मैनेजर पांडे ने हिंदी के तीन बड़े इतिहासकार आलोचकों रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी और रामविलास शर्मा के इतिहास संबंधी लेखन की समीक्षा की है। हम यह भी जानेंगे कि अपने लेखन में लगातार मैनेजर पांडे ने साहित्य इतिहास विरोधी चिंतन को प्रश्नांकित किया है। दूसरे अध्याय में हम सुमन राजे की इतिहास दृष्टि की चर्चा करेंगे और यह जानेंगे कि साहित्य इतिहास लेखन के क्षेत्र में सुमन राजे एक नई दृष्टि के साथ मजबूती से हस्तक्षेप करती है और साहित्य इतिहास से संबंधित अपनी पुस्तकों, साहित्य इतिहास, संरचना और स्वरूप, साहित्य इतिहास आदिकाल, हिंदी साहित्य का आधा इतिहास और इतिहास में स्त्री से हिंदी साहित्य के इतिहास में लगभग उपेक्षित और बाहर रही स्त्री का आयाम जोड़ने को बाध्य करती हैं।